कूट नितिक दृष्टी से केंदर में मोधी सरकार कॉंग्रेस के अब तक के कारेकाल पर भारी है सेवा निवरित ब्रिगेडियर खुशाल ठाको ने शिमला में पत्रकार वारता के दौरान केंदर सरकार की ओर से किये गए सर्जिकल ओपरेशन को मजबूत राजनेतिक इच्छा शक्ति का नतीजा बताया उन्होंने साफ किया कि कॉंग्रेस कारेकाल में टेकनिकल ओपरेशन हुए है लेकिन बड़े सतर के सर्जिकल ओपरेशन केवल मोधी सरकार में किये गए है की कूट नीतिक जीत बताया 35 वर्ष से अधी के अपने सैने जीवन के अनुभव को साज़ा करते हुए उन्होंने कहा कि सैने स्तर पर दोनों देशों की सेना के बीच टकराव आम बात है और भारत ने टेक्टिकल ऑपरेशन्स कई बार किये हैं लेकिन आतंकवाद के खिलाफ स चास अजार उपए के बढ़ोतली सहीत मोधी सरकार के कई ऐसे फैसले हैं जिससे सैनिकों और पूरुव सैनिकों और उनके परिवारों को सीधा लाब हुआ है वहीं कॉंग्रेस की नाकामियों को गिनाते हुए ब्रिगेडियर खुशाल ठाकु ने कहा कि कॉंग्रेस प्नीती के कारण शिमला में टेबल पर ही हम हार गए और 93,000 युद्ध बंदी के बदले भारत अपनी एक भी मांग नहीं मनवा सका भारत की अजादी के बाद आज पहली बार लग रहा है कि इंदुस्तान सुर्क्षित आतों में हैं और आज एक बड़ी स्ट्रॉंग पॉलिटिकल विल और एक बड़ा स्ट्रॉंग लिडर्शिप भारतिया जन्ता पाल्टी में हैं मोधीजी के मोधीजी में हैं और जिस तरह से आप देख रहे हो कि आज तक आतंकबाद के विरुद जो भी लड़ाई होती थी वो नियंतरन रेखा के इस पार हुआ कर दी थी भारत के इत्यास में यह पहली वार हुआ है जब की पहली वार सौ किलोमेटर अंदर भुसकर पीयोके में नहीं उसकी में लैंड में भुसकर अतंकबाद जहां पर पैदा होता था जहां पर उसकी फैक्टरी थी जहां पर उसको प्रसिक्षन दिया जाता है वहां पर भुसक कारगिल में मैं खुद रहा हूँ उसमें भी इंटरनेशनल बॉर्डर को या लोसी को पार्ग नहीं करने दिया गया था ये किसी नीती के तहर था शायद उस ताइम लगता था कहीं अंतराश्ट्रियर समू के जो देश हैं वो नराजना हो जाए या लगता था उसके पास न्यूकलेर है दोनों देशों के पास कहीं न्यूकलेर यूद ना छोड़ जाए लेकिन आज मोदी जी ने ये बड़ा साफ कर दिया है कि अगर आतंक बाद की घटना इस तरह से बढ़ती रही हम जो है कीट का जवाब पत्तर से देंगे गोली का जव हमें खुशाल ठाकों ने कहा कि सेना में प्रदेश के योगदान को देखते हुए हिमाचल रेजिमेंट स्थापित करने और हिमाचल के भरती कोटे को बढ़ाने के लिए प्रयास जारी रहेंगे व्यूरो रिपोर्ट सिटी चैनल शिम्रा